नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाला आइकन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel reading lovers पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम करने वाले हैं महाजनपद काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और ये जो महाजनपद काल है, इसका अगर हम समय की बात करें तो ये 600 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी 325 ईस्वी पूर्व तक जो है इनका समय रहा है। और दोस्तों, एग्जाम में इनसे जो संबंधित क्वेश्चन है ये जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए एग्जाम की दृष्टि से जो ये क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो ये क्वेश्चन रहेंगे। और दोस्तों, अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसे आप ऊपर कोने में आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे Telegram Group से भी प्राप्त कर सकते हैं, उसका लिंक आपको, आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या जो हमारे चैनल की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर अब तक की जितनी भी वीडियो इन सभी को आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है तो हमारे साथ अंत तक बने रहिएगा। हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर हमने जो है इसमें मिलान करना है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ये ऑप्शन ए रहेगा, चार एक दो तीन। गंधार जो शैली है इसका संबंध तक्षशिला से रहेगा। सूरसेन इसका जो संबंध है ये मथुरा से रहेगा। वत्स श्रावस्ती से, और जो कौशल है इसका जो संबंध है ये श्रावस्ती से रहेगा। तो यहाँ पर ये जो महाजनपद है और यहाँ पर इनकी राजधानियाँ हैं। नेक्स्ट है, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? वेरी वेरी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पर जो हर्यक वंश है इसके किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी रहेगा, अजात शत्रु। और यहाँ पर जो एक क्वेश्चन वेरी ये भी बन जाता है कि अजात शत्रु किस वंश का था? तो ये हर्यक वंश का था। और इनको क्या कहा जाता था? इनको जो है कुणिक कहा जाता था। नेक्स्ट रहेगा, किस शासक ने जो गंगा और सोन नदियों के संगम पर जो पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी? तो ये जो है उदयन थे। राइट आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन सी जो है, ये जो बी जो है रहेगा उदयन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिशुनाग जो वंश है इसका शासक कौन था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था और उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो इनमें से ये कौन रहेंगे? सी आंसर जो है ऑप्शन बी रहेगा। कालाशोक जो है इन शिशु जो नाग जो वंश है इसका जो है ये कालाशोक शासक थे और इनके समय में वैशाली में दूसरी जो बौद्ध संगति हुई थी और इसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट रहेगा, तीन सौ तेईस ईस्वी पूर्व में सिकंदर महान की जो मृत्यु है ये इनमें से किस स्थान पर हुई थी? तो सिकंदर की जो मृत्यु है ये बेबीलोन जो स्थान है वहाँ पर हुई थी। नेक्स्ट रहेगा सिकंदर महान एवं जो पोरस है जिसे पूर्व भी कहा जाता है कि सेनाओं ने इनमें से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव या डाला हुआ था? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ये ऑप्शन बी रहेगा। तो ये जो झेलम नदी जो है वहाँ पर जो है इन्होंने पड़ाव डाला हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा किस प्रकार के जो मृतभांड है जिसे पाटड़ी कहा जाता है भारत में दूसरे नगरीकरण या शहरीकरण के प्रभाव का जो प्रतीक है इनमें से माना गया है। सी आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन सी, ये उत्तरी काले पालिशकृत जो है बर्तन थे। नेक्स्ट रहेगा पाली जो ग्रंथि है इसमें गांव के जो मुखिया इसको क्या कहा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। और दोस्तों इसी प्रकार का जो एक क्वेश्चन है हाल ही में जो ग्राम सचिव का जो एग्जाम हुआ है उसमें भी पूछा गया है। तो पाली ग्रंथि में गांव के मुखिया को इनमें से क्या कहा जाता था? राइट आंसर जो ऑप्शन बी यहाँ पर रहेगा, उसे भोजक या ग्राम भोजक के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा उज्जैन, ये जो उज्जैन जो है इसका प्राचीन नाम इनमें से क्या रहा है? सी आंसर ऑप्शन ए रहेगा। तो उज्जैन का जो प्राचीन नाम है ये अवंतिका था। नेक्स्ट रहेगा नंद वंश का संस्थापक, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नंद वंश का जो संस्थापक है इनमें से ये कौन है? तो सी आंसर ऑप्शन ए रहेगा, महापद्मनंद जो है ये नंद वंश के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन रहेगा ग्रीक या जो यूनानी लेखक है इनके द्वारा जो अग्रमी या जेंडरमरीज कहा गया है तो ये इनमें से किसे कहा गया है? तो ये जो घनानंद जो है इन्हें ही ग्रीक यूनानी लेखकों के द्वारा जो है अग्रमीज या जेंडरमरीज कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राचीन भारत में पहला जो ये विदेशी आक्रमण था ये किन के द्वारा किया गया था? यहाँ पर जो विदेशी आक्रमण है ये ईरानियों के द्वारा जो है किया गया था। तो प्राचीन भारत में जो पहला विदेशी आक्रमण जो हुआ था ये ईरानियों के द्वारा हुआ था। अगला क्वेश्चन रहेगा भारतीय जो प्राचीन भारत है इसमें दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किन के द्वारा किया गया था? ऊपरला जो क्वेश्चन है इसमें विदेशी आक्रमण जो है यहाँ पर पहला पूछा गया है और जो ये सेकंड क्वेश्चन है इसमें दूसरा जो है आक्रमण पूछा गया है। आ, तो अगर हम इसके जो है राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पर ऑप्शन बी रहेगा, यूनानियों के द्वारा जो है यहाँ पर दूसरा विदेशी आक्रमण किया गया था और पहला जो आक्रमण है ये ईरानियों के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट रहेगा, ईरान के हकमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया था? ये इनमें से कौन है? तो सी आंसर जो हमारे यहाँ पर ऑप्शन बी रहेगा, डेरियस या दार्य बाहु फर्स्ट जो है ये हमारा सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, हाइड स्पेस या वितस्ता, जिसे अब जो है झेलम के नाम से जाना जाता है, तो इसका जो युद्ध है ये 326 बीसी किन किन शासकों के बीच हुआ था? बीसी का जो अर्थ है यहाँ पर बिफोर क्रिस्ट, क्रिस्ट भी जो है क्रिश्चियन से भी लिया जा सकता है। तो यहाँ पर जो 326 बीसी जो है ये किन किन शासकों के बीच जो है ये जो युद्ध है ये हुआ था? तो सी आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर रहेगा, सिकंदर और पोरस के मध्य जो है ये हाइड स्पेस का युद्ध जो है हुआ था। और जो एग्जाम की दृष्टि से जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहेगा। नेक्स्ट है, सिकंदर ने जो भारत पर आक्रमण इनमें से कब किया था? तो 326 ईस्वी पूर्व में जो है इस आक्रमण किया गया था। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पर जो हमें शासक और उसके वंश से जो है मिलान करना है। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ये ऑप्शन बी रहेगा, एक, दो, चार और तीन। तो यहाँ पर जो बिंबिसार है ये हर्यक वंश के थे। कालाशोक इनका संबंध शिशुनाग वंश से रहा है। महापद्मनंद का जो संबंध है ये नंद वंश से रहा है। और जो बिंदुसार है ये मौर्य वंश के थे। एग्जाम की दृष्टि से जो है ये सभी महत्वपूर्ण रहेंगे। इन एग्जाम में जो है इनका अलग-अलग करके भी जो है वंश के बारे में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट रहेगा यहाँ पर महाजनपद और आधुनिक क्षेत्र जो दिया गया, अर्थात प्राचीन समय में ये कहाँ पर थे और इस समय जो है ये कहाँ पर हैं। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ये ऑप्शन ए रहेगा। तो मगध जो है ये अब जो पटना जो है पटना वहाँ पर पड़ता है। और जो वत्स है ये इलाहाबाद में वर्तमान में जो है इलाहाबाद है। और जो कौशल है ये अवध है और अवंती मालवा है। नेक्स्ट आएगा मगध की प्रथम राजधानी जो है इनमें से कौन सी थी? पाटलिपुत्र, वैशाली, गिरिव्रज राजगृह या चंपा। तो यहाँ पर मगध की प्रथम जो है राजधानी पूछी गई है, तो यहाँ पर जो सही आंसर है ये ऑप्शन सी रहेगा। तो मगध की जो प्रथम राजधानी थी ये राजगृह या गिरिव्रज थी। नेक्स्ट रहेगा किस शासक के द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया?
तो यहाँ पर सबसे पहले जो पाटलिपुत्र है इसका राजधानी के रूप में जो चयन है ये उदयन के द्वारा किया गया था। सी आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट है सोलह जो महाजनपद थे इनकी सूची जो हमें कहाँ पर मिलती है। इनकी जो सूची हमें आगंतुक जो निकाय है बौद्ध ग्रंथ है ये, इसमें जो हमें सोलह जन जो महाजनपद हुए हैं इनकी सूची उपलब्ध होती है। नेक्स्ट रहेगा निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो इनके जो समकालीन है इनमें से कौन हुए हैं? ये जो घनानंद जो है ये राजा सिकंदर के समकालीन हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा प्रथम मगध जो साम्राज्य है का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? यहाँ पर जो प्रथम मगध साम्राज्य है इसका उत्कर्ष कौन सी सदी में हुआ था? तो ये जो छठी सदी है इसमें ईस्वी पूर्व की, इसमें जो है इसका उत्कर्ष हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सिकंदर। तो ये जो सिकंदर है इसकी भारत की सफलता का कारण इनमें से कौन से रहे हैं? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन डी, एक दो तीन और चार, अर्थात जो ये सभी जो आंसर है ये सही रहेंगे। अर्थात भारत में तब कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी, उसकी सेना श्रेष्ठ प्रकार की थी, उसे देशद्रोही भारतीय शासकों का सहयोग मिला था और वे एक जो है अच्छे प्रशासक भी थे। नेक्स्ट रहेगा तो हमारे हमें यहाँ पर जो है मिलान करना है। तो यहाँ पर राजा और इनके जो है राज्य दिए गए हैं। सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी रहेगा। प्रद्योत जो है ये अवंती के राजा थे। उदयन का संबंध वत्स राज्य से रहा है। और अगर हम प्रसेनजीत की बात करें तो ये कौशल देश के राजा थे और जो अजातशत्रु है इनका संबंध मगध देश से रहा है। नेक्स्ट है अभिलेखीय साक्ष्य प्रकट होते हैं कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी। तो ये जो राजा नंद है इनके आदेश से एक इनमें से कौन सी नहर की या खुदाई हुई थी? तो ये जो कलिंग जो है इसकी खोद या नहर की जो खुद खुदाई की गई थी। नेक्स्ट रहेगा पहला ईरानी शासक जिसने भारत में कुछ भाग को अपने अधीन किया था। तो ये जो है पहला ईरानी शासक था जिसने भारत के कुछ हिस्से को अपने अधीन कर लिया था। तो ये जो है डेरियस था। राइट आंसर ऑप्शन सी यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट है मगध के राजा और अजातशत्रु का सदैव किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा है?
तो ये जो अजातशत्रु है इनका इनमें से किसके साथ जो युद्ध रहा है? सी आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर रहेगा। वज्जी, जिसे वैशाली के भी के नाम से भी जाना जाता है, तो इनका जो है मगध के ये राजा थे अजातशत्रु, इनके साथ जो है युद्ध ज़्यादातर रहा है। नेक्स्ट आएगा, वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राज्य के किस शासक ने प्रथम बार रथ मुसल, एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जो है ये जुड़ा हुआ था, तथा महाशाली महाशिला कंटक अर्थात पत्थर फेंकने वाला एक युद्ध यंत्र नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया। दोस्तों अगर आपने बाहुबली अगर जो है मूवी आपने देखी होगी तो उसमें आपने देखा होगा कि जब उनका युद्ध होता है तो वह जो है किस प्रकार के अनेक जो है अलग अलग प्रकार के अस्त्रों के साथ जो है युद्ध लड़ते हैं। तो इसी प्रकार से जो है इसमें भी जो है ये युद्ध लड़ा गया था। तो यहाँ पर जो है ये हथियार जो है इनका प्रयोग इनमें से किन के द्वारा किया गया था? तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर है ये ऑप्शन ए रहेगा, अजात शत्रु। नेक्स्ट है नंदवंश का जो अंतिम सम्राट है इनमें से कौन था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नंदवंश का अंतिम सम्राट या शासक, तो ये थे घनानंद। और इसे इस प्रकार भी जो हम याद रख सकते हैं, यहाँ पे जो है घनानंद है और यहाँ भी नंद है। नेक्स्ट है भारत में जो सिक्कों या मुद्रा का प्रचलन इनमें से कब हुआ था? तो भारत में जो सिक्के हैं ये प्रचलन में कब आए थे? तो 600 ईस्वी पूर्व में जो है जो सिक्के हैं ये भारत में प्रचलन में आए थे। नेक्स्ट आएगा निम्न राज्यों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर अजातशत्रु, बिंदुसार और प्रसेनजीत दिए गए हैं, इनमें से कौन-कौन बुद्ध के समकालीन हुए हैं? तो यहाँ पर अगर हम जो है राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी जो है रहेगा एक और तीन, अर्थात अजातशत्रु और जो प्रसेनजीत हैं ये बुद्ध के समकालीन थे। नेक्स्ट है छठी सदी ईस्वी पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण इनमें से कौन सा रहा था? राइट आंसर रहेगा यहाँ पर ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उपयोग करना। नेक्स्ट है मगध जो सम्राट है बिंबिसार, इसने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? तो यहाँ पर जो ये बिंबिसार थे ये मगध के सम्राट थे, इन्होंने राजवैद्य थे जीवक, तो इनको किस राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? तो ये थे अवंती के राजा। नेक्स्ट रहेगा, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया था? तो ये थे शिशु नाग, जिन्होंने जो है अवंती को जीतकर मगध का ही हिस्सा बना दिया था। नेक्स्ट रहेगा, किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया था? तो ये जो अंग देश है इसका विलय अपने राज्य में इनमें से किसके द्वारा कर लिया गया था? तो ये थे बिंबिसार। नेक्स्ट रहेगा, शिशुनाग ने किस राज्य का आ, किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया है? सी आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। तो शिशुनाग ने जो काशी जो राज्य है इसका विलय मगध साम्राज्य में इनमें से नहीं किया था और जो दिए गए हैं इनका विलय किया था। नेक्स्ट रहेगा, काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में इनमें से किसने किया था? तो ये जो अजातशत्रु है, काशी और लिच्छवी का विलय जो है इन्होंने मगध में किया था। नेक्स्ट आएगा, मगध साम्राज्य के बारे में कौन सा इनमें से एक सही नहीं है? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, अर्थात इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर इन ये निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? तो उस समय जब सिकंदर के जो सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर इनमें से कौन सा जो है राजवंश था? तो सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए रहेगा, नंद वंश। नेक्स्ट आएगा, निम्नलिखित में कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में भारत में प्रारंभ में भारत का सबसे अधिक शक्तिशाली जो है नगर राज्य था? तो ये था Magadh. Right answer option D रहेगा। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से कौन से भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माना जाता है? तो यहाँ पर जो ये ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में इनमें से माना जाता है, तो सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। एक, दो, तीन, चार और पाँच अर्थात जो हमारे सही आंसर जो यहाँ पर सही रहेंगे। तो भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में जो है खरोष्ठ लिपि का प्रचार, अभिलेख उत्कीर्ण करने की कला का प्रचार, ईरानियों की क्षत्र प्रणाली का प्रचार और घंटा आकार के गुंबज की कला का प्रचार, स्त्री अंगरक्षकों की नियुक्ति, तो इन सभी का प्रभाव जो है दिखाई देता है।
अगला क्वेश्चन रहेगा, निम्न में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का इनमें से एक प्रभाव नहीं था? ये जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन डी, उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया, तो ये जो है एक इनमें से जो है नहीं है। इस आक्रमण ने भारत और यूनानियों के बीच प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करवाया था। इस आक्रमण ने पश्चिम उत्तर भारत में यूरोपियों की स्थापना का मार्ग प्रशस्त किया था और सिकंदर अनेक उपनिवेशों की स्थापना के लिए उत्तरदायी था। तो ये जो हमारे सही आंसर यहाँ पर सही रहेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो ये जो मगध जो राज्य है इसमें गणतंत्रात्मक जो है शासन व्यवस्था नहीं थी। नेक्स्ट आएगा, इनमें से किसे सैन्य नियमित और स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था? दोस्तों एक क्वेश्चन तो यहाँ पर यही बन जाता है कि सैन्य जो है ये इसमें कौन होता था या उसका नाम क्या था या उसे इनमें से किस नाम से जाना जाता था सैन्य को। तो ये जो है नियमित स्थायी सेना रखने वाला व्यक्ति होता था। तो यहाँ पर किसे जो है ये कहा जाता था? सी आंसर ऑप्शन ए रहेगा, बिंबिसार जो है इसे सेन सैन्य अर्थात नियमित स्थायी सेना रखने वाला कहा जाता था। नेक्स्ट रहेगा, निम्नलिखित में से किसे उग्रसेन भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? तो ये जो मुगल काल जो है ये इसमें अर्थात प्राचीन समय में जो उग्रसेना है ये कौन होते थे? तो भयानक सेना रखने वाले होते थे। तो इनमें से कौन जो है ये भयानक सेना का स्वामी था? राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा महापद्मनंद। अगला क्वेश्चन रहेगा, डेरियस अर्थात जो दारिया बाहु है इसने 1516 बीसी में सिंधु के तटवर्ती भूभाग को जीतकर उसे ईरान का बीसवां क्षत्रपी प्रांत बनाया था। उससे कितना राजस्व प्राप्त होता था? सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए रहेगा 360 टैलेंट। अगला क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकार एक नहीं थे? तो इनमें से जो है ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, हेरोडोटस जो है ये आ, सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकारों में शामिल नहीं थे। अगला क्वेश्चन रहेगा, महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को कहा जाता था? राइट आंसर ऑप्शन ए यहाँ पर रहेगा। तो महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को श्रेष्ठिन कहा जाता था। एग्जाम की दृष्टि से जो क्वेश्चन महत्वपूर्ण रहेगा। और एक क्वेश्चन ये भी महत्वपूर्ण रहेगा कि जो गृहपति होता है इसका प्राचीन काल में या महाजनपद काल में क्या अर्थ जो है इसका होता था? तो सी आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शन ए रहेगा, अर्थात धनी किसान को जो है गृहपति कहा जाता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जो है मिलान करना है। राइट आंसर ऑप्शन ए इनमें से रहेगा, अर्थात एक, दो, तीन और चार। तो अष्टकुलक जो है ये एक परामर्शदायी संस्था, परामर्श देने वाली एक संस्था का नाम था। महामात्र उच्च कोटि के अधिकारी होते थे। बलि साधक किसानों से कर वसूलने वाले अधिकारी को बलि साधक कहा जाता था। शौल्किक या शुल्क अध्यक्ष, तो ये शिल्पियों व व्यापारियों से शुल्क या जो चुंगी होती है इसे वसूलता था, जिसे आज के जो समय में हम टैक्स कह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध के किस प्रारंभिक शासन शासक ने राज्य आरोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं इसी कारणवश अपनी पुत्र के द्वारा मार दिया गया? तो ये कौन थे? ये थे अजात शत्रु। तो मगध के जो अजात शत्रु है ये प्रारंभिक शासक थे जिसने राज्य आरोहण के लिए अपने पिता की हत्या कर दी थी एवं इसी कारणवश अपने पुत्र के द्वारा जो है ये मार दिया गया था। अगला क्वेश्चन रहेगा, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली किसके द्वारा स्थापित किया गया था? ये जो लिच्छवी जो वंश था इनके द्वारा इसको स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित यहाँ पर सूची एक और दो है, इसमें जो है मिलान करना है। पहले यहाँ पर महाजनपद दिया गया है और आगे उसकी राजधानी दी गई है। सी आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी रहेगा, चार तीन एक और दो। कुरु महाजनपद की जो राजधानी है ये इंद्रप्रस्थ थी, पांचाल, अहिछत्र और जो कौशल है साकेत और वत्स की जो है कौशाम्बी रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो इनमें से कौन सा रहेगा? ये जो आगंतुक निकाय है ये सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है। और हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन रहेगा, निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा है? तो ये जो कौशाम्बी है ये मगध की राजधानी नहीं रहा है। और जो ऑप्शन दिए गए हैं गिरिव्रज, राजगृह और पाटलिपुत्र जो है ये मगध की राजधानी रहे हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के जो है जनपद महाजनपद काल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके आगे आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। और दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर कीजिएगा। और दोस्तों इस प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों हमारे साथ अंत तक बनाने के लिए धन्यवाद।